नमस्कार दोस्तों आप साब का स्वागत है क्रॉप प्रोडक्शन टेक्नोलजी सीरीज जो एसकोर ट्रेनिंग और डेवलपमेंट चैनल पे हम हर हफ़ता लॉंच कर रहे हैं इस हफ़ते का जो एपिसोड है वो है ट्रेक्टर के प्रश्णोतर के उपर आज हमारे साथ उपस्तित हैं इंडस्ट्री के एक्सपर्ट जो 40 साल से भी ज्यादा ट्रेक्टर के उपर ग्यान रखते हैं पंद्रा अलग अलग देशों में गूमा भी है और खुद ट्रेक्टर भी चलाते हैं हमारे साथ उपस्तित हैं आज मिश्टर रंदावा जी वेलकम सर समय को अबाव देखते हुए हम पहले सवाल के और बढ़ते हैं पहला सवाल आया हुआ है सत्वीर सैनी जी का और ये पूछ रहे हैं सर मेरे एक क्वेशन है इसकोर्ड कंपनी साइलेंट ट्रेक्टर मोडल कब लांच करेगा हम आपके कृच्चन से साइलेंट ट्रक्टर हम जो समझ रहे हैं कि जिसकी आवाज कम हो यह हम बिलकोल इना को बिलकोल आवज न देने वार्ठर लैक्टिक ट्रैक्टर होगा मैं जो कि छोटे होस्पार में अल्रडी हमने लॉच किया है उसका गौवर्मन्ट सर्टिफिकेशन भी हो गया है और जल्दी ही आपको मार्केट में उसका आप डीले से कॉंटाक्ट कर सकते हैं और कम अवाज वाला तो हम हमेशा कोशिक करते हैं कि अवाज कम हो मगर बहुत लोग तो हमें अवाज कम करने का अजाज़त नहीं देते क्योंकि जो लोग इतने सालों से फार्म ट्रैक या पावर ट्रैक की अवार सुनते हैं वो कहते हैं कि अवाज चेंज नहीं होना चाहिए जो मर्जी हो जाए तो आपकी जो रुक्वार्मेंट है वो वह भी देखेंगे कै कैसे पूरी हो सकती है मगर अभी तो हमारे जो अवाज है वो पब्लिक डिमांड पर हम देते हैं तैंक्यू तैंक्यू वेरी मच सर बिल्कुल सही का सर जो पूरी एशिया के अंदर जो पहला एलेक्ट्रिक ट्रैक्टर लॉंच करने वाला कमनी था वह स्कॉर्ट जो हमने ब बूदनी के टेस्टिंग के अंदर एप्रूव भी किया है वो है एसकॉर्ट अगले सवाल की और बढ़ते हैं और यह है मोहन वाक जी का यह पूछ रहे हैं एसकॉर्ट मॉडल क्यूं इंडिया में लॉंच नहीं कर रहे हो जैसे की एसी का कैबिन का ट्रैक्टर बाइए एक लगा होता है और खर्चा भी काफी होता है जो यहां का कस्टमर उसको यूज नहीं करता और उसको पैसा नहीं देता तो इधर हम आपकी रुकाइमेंट में ही अच्छा से अच्छा ट्रैक्टर बनाते हैं और कीमत को कंट्रोल करके बहुत बढ़ी असर बहुत अच्छा जवाब था अगले सवाल की और बढ़ते हैं यह है जुसा कान जी का और इनका सवाल है सर फार्म ट्रेक साट एपियाई में आर्ट सब्सक्राइब का रोटर वेटर लगा सकते हैं क्या साथ ही जो पावर मैक्स में अभी शुरू हुआ है वो ट्रैक्टर पच्पन ऑसपार का है उसमें तो लग जाएगा अगर आप पहले वाले साट की बात कर रहे हैं तो उसकी पावर थोड़ी कम है उसमें साथ फूर तक जाता है नए मोडल में पावर मैक्स में 8 फूर लगेगा बहुत बहुत धन्यवाद सर फार्म ट्रैक जैसे की पावर फूल माना भी जाता है पूरी दुनिया में अभी और भी पावर फूल हो गया पावर मैक्स सीरीज के साथ अगले सवाल की और बढ़ते हैं यह है चलेगा देखिए गरारी यानि कि जो रोटर के नीचे चक्कर बनते हैं वहीं उसमें चेंज आएगा 16-19 में कोई 180 चक्कर बनेंगे जो रोटर के ब्लेट के चक्कर शाफ्ट के चक्कर है और 17-18 होती है 17-18 दूसरा उप्शन है उसमें 200 प्लस बनेंगे तो अगर रोटर वेटर के नीचे चक्कर ब्लेड के ज़्यादा है तो मटी बरीक बनेगी पावर थोड़ी ज़्यादा लगेगी मगर अगर आपकी मटी थोड़ी नरम है अच्छा उसमें मौश्चर है तो आप 200 चकर में चला सकते हो नहीं तो उसको 180 चकर में चलाएगे उ यह किसान को कैसे मालूम पड़ेगा अगर उसके पास कोई रोटर वेटर है क्या वो उसको गुमा के अपनी तरफ से चेक कर सकता है कि यह मेरे ट्रेक्टर में रोटर की स्पीड मैच होगा की नहीं उसका तरीका बड़ा सिंपल होता है क्योंकि आपके लिए पास आर्पिया आर्पियम हो जाएगा शाप के एक चक्कर और ब्लेड के तीन चक्कर यानि कि आप पांसो चालिस को तीन से डिवाइड करेंगे तो एक सो सी के करीब आएगा बहुत-बहुत धन्यवाद सर अगली सवाल की और बढ़ते हैं यह संदीप स्वामी जी का और यह पूछ रहे है सर मेरे पास पावर ट्रैक चवालिस पच्पन बीटी और वह भी दो हजार चौदा का मॉडल है और टायर साइज है 1698 यह जब भी में मोड काटता हूं तभी इंजिन के आर्पियम गटते हैं इसका कोई हल बताइए तो आपके स्वाल से मैं यह समझ रहा हूं कि जो भी आप करें इस्थे पीछे लगाते हैं उसकी वाजाज से मोड पर आर्पियर तूटते हैं मेरे हिसाब से ऐपने इंपलिमंट नहीं लिखा मगर कल्टिवेटर हो सकता है अगर कल्टिवेटर में आप होता है तो वह आपके कल्टिवेटर में डिजाइन में कोई फॉल्ट है ट्रेक्टर में ऐसा कोई इसू नहीं है जब सीधे मोड में सीधे लाइन में चलेगा आर्पियों नहीं तोटते हैं तो मोड में इनका सवाल है सर मेरे पास 436 है और मोडिफाई इसको कराके मैं इस्तमाल करूँ या फार्म ट्रैक 45 नया खरीदूँ सलाह दे इसके उपर हमारी यहीं आपको सजेशन है कि 36 के उपर जो भी आप खर्चा करेंगे उससे आपका सुर्फ शौक पूरा होगा कि मनें 36 रखा है समय से उसमें बहुत मोडिफिकेशन हो चुके हैं जो पहले कई इसमें कमिया थी 36 में वह इसमें ज्यादा अच्छी हो चुकी है इसकी हडालिक लिफ्ट भी ज्यादा बज़न उठाती है 45 की और पीट्यों भी मजबूत हो चुकी है गेर बॉक्स आगे से बैतर हो चुका है तो इसमें कम से कम अगर हम गिनें तो 40-50 इंप्रूब्मेंट हो चुके हैं 36 के मखावले तो ये आपकी चौइस है शौक को पूरा करना है कि आपको एक अच्छा पूड़क्ट लेना है जो आगे से बेतर हो चुका है उसी सवाल से जुड़ते हैं उन्होंने एक और सेंटे चाहिए ना इसके साथ अगर आप जानना चाहोगे तो भारत वर्ष में भी आदुनिक खेती स्टार्ट हो चुका है बहुत सारे ऐसे उपकरन आ रहे हैं जिनमें आपको नए फीचर की ज़रूत पड़ रही है जैसे कि आपको हैवी लिफ्ट कैपासिटी हाइड्रोलिकी ज महारस्टा से हैं ओर इनका सवाल है महारस्टा में पावर मुट्रम बोर्ड़ deepest को साथ साथ सभीрий मालें नहीं त्युक्त पार्ट की बहुत पार्ट्स तो जो पहले हमारे फार्म ट्रेक चल रहे हैं उसके कॉमन है थोड़े नए पार्ट्स होते हैं वो मिल जाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद सर अगली सवाल की और बढ़ते हैं यह हमराज शर्माजी का और यह पूछ रहे हैं सर मुझे 50 HP का ट्रेक्टर खरीदना ह हैं मैं कौन सा ब्रैंड लूँ पावर ट्रेक फार्म ट्रेक या डिजी ट्रेक 50 HP में मेरे पास पहले से पावर ट्रेक का 440 है अब मुझे ट्रेक्टर खरीदना है तो आपका सला दीजिए एक तो आपके पास पावर ट्रेक 440 है मॉटर के इसाफ से लगता है कि बहुत सालों से आपने संभालके रखा है उसको आज के दिन में एक तो आपने जापना एरिया नहीं बताया तो आप प्तानी को अधों डिजी ट्रेक मिलेगा के नहीं कि तो मैं पाउवर्ट्रेक सब्सक्राइब के अगें चल्च मेरा को ब्रैट two-州 फ हबेर बहुत अच्छे थिह पाउट्रेक मेर किपेंद्रम ऑऊजर्ट्रेक के Cancer で है और फांडेति करना है तो दोनों में हमारे पास ज्यादा आदुनिक गेरवोक्स भी है पावाट्रेक में 12 प्लस 3 का गेरवक्स है जिसको एबी सी केटिकरी में हम बोलतेैं और वांड्रेक में टीटउन्टी बोलते हैं उसको उसमें 16 के चार पीछे के गेर विए टोटल बीस गेर होते हैं अगर आधुनिक खेती करनी है तो एट प्लस टू को छोड़ दे अगर सिंपल खेती करनी है तो एट प्लस टू आप ले सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद सर बहुत अच्छा सुजावता अगले सवाल की और बढ़ते हैं और ये आता है चैनल माई इंडिया माई फैमिली के नाम से मेरा नाम है चंदर मोहन और मेरे पास है फार्म ट्रैक 45 इसमें मुझे लगता है कि ट्रेक्टर के चक्कर कम है मतलब ट्रे स्पीड बढ़ा देंगे तुम्हें ज्यादा काम कर सकता हुआ ज्यादा कमा भी सकता हूँ इसमें सुझावत दीजिए आप ने कहां गया बाड़े पर काम करते हैं और टेज चलने को ज्यादा पैसे मिलेंगे मगर हम जो रोटवेटर या कोई ऐसे काम के लिए ट्रैक्टर की स्पीड हम सिलेक्ट करते हैं हम काम देखते हैं उसका हम उसको बहड़े के साब से मट्टी में जो उसकी रिजल्ट आएगा काटने का उसको देखके आप बात करेंगे तो यह बेस्ट स्पीड है हम भाड़े के साब से स्पीड नहीं बनाते हैं बहुत बहुत धन्यवाद सर अगली सवाल के और बढ़ते हैं और यह सवाल आता है विजय सुनवाने जी का जो EPI Power Max में महराष्टर में यह Power Max सीरीज अविलेबल होगा क्या अभी हम पहले भी बता चुके हैं बिल्कुल Power Max में सभी Power Max की ट्रेक्टर अविलेबल हैं आप कोई भी एजनसी से बात करें पहली बात तो बदाई है कि आपने 355 बहुत साल से संबाल के रखा है चला रहे हैं इ EPI की यह बहुत मजबूत च्रेक्टर है इसमें Gearbox, Axle, Crown, Hydraulic सब कुछ बहुत अच्छा आपके इलाके के मत्टी के साब से प्लाव में चिजल प्लाव में यह डग फूट में बहुत अच्छा चलेगा आपको हो सकता कि 355 से भी ज्यादा अच्छी सर्विस दें बहुत बहुत धन्यवाद सर्वाल के और बढ़ते हैं और यह आता है दंगाराम चोधरी जी का यह पूछ रहे हैं सर जी क्या डीजी ट्रेक्टर लेने के लिए पुराना ट्रेक्टर एक्सचेंज कर सकते हैं क्या यह आप जब हमारी वेबसाइट खोलेंगे उसमें हमने बड़ा क्लेर बताया हुआ है कि हम पराना ट्रेक्टर नहीं लेते हैं इसलिए हम उसको आपको ऑनलाइन सर्विस भी देंगे और आपका ट्रेक्टर भी डिलिवर करेंगे इसमें एक्सचेंज का हमारा कोई स्कोप नहीं है कि तो यह अपने लोकल में अपने दोस्त ट्रेक्टर अपना बेच सकते हैं और न्रीं प्याह ட सब्सक्सक्समें झाड उब्ग्सर ग जगई उगे आएंगे मगर टी टॉन्टी की जगह इसमें बारा प्रस तीन अलड़ी स्टार्ट हो चुका है उसको आप देख सकते हैं और सुस्पेंटी पैटल कोई एक साल के बाद आएंगे बहुत-बहुत धन्यवाद तो यह जो पंद्राज स्पीट का गेर बॉल रहे हैं तो यह इसमे ABC के साबसे ही तीन सेक्षन है चार-चार गेर के बारा आगे के और तीन पीछे के पंद्राज गेर रहे हैं बहुत-बहुत धन्यवाद सर अगली सवाल के और बढ़ते हैं यह आ रहा है राम नारायन जन्वाजी का और यह पूछ रहे हैं फार्म ट्रेक में CRDI इंजिन कब ल में थोड़ा एक्स्टर टाइम दिया क्योंकि जो पीछे बिमारी आई उसकी वज़ा से सभी कंपनियां अपना काम पूरा नहीं कर सकी तो यह जो साल अभी स्टार्ट हुआ है 2021 इसमें आएगा और जैसे आएगा तो आपको हमारी डीलेशिप से पता लग जाएगा बहुत- करेंगे कमर्शली पीपी 43 कैसे रहेगा सर अभी तो हमारा पंजाब हर्याना और वेस्टर यूपी में डीजी ट्रैक सर्विस है और उधर हम बेशते हैं अभी ये एरिया को थोड़ा और ड्वल्प करके फिर हम राश्ताम में एंटर करेंगे उसका प्रोग्राम हमारी बनाने के लिए बहुत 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 अच्छा लगता है कि आप लोग हमें याद करते हैं बार बार आते रहे हैं कुष्चन डाले हैं हम उसका जवाब देंगे तो सारे दर्शकों से मैं ये पूछना चाहूंगा क्या आपको ये सारा प्रश्णत्वर का किते रहेंगे और हाँ अगले एपिसोड को बिना मिस की आप देखना चाहोगे बेल आइकन पर क्लिक कीजिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद